नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mission Civil Services में। आवर मिशन योर सक्सेस के तहत 10 दिसंबर 2021 के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन और आंसर विथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपके सामने प्रेजेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को। दूरसंचार विभाग यानी डॉट ने हाल ही में सभी मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनियों से एक व्यक्ति को अधिकतम कितने सिम से अधिक जारी न करने का आदेश दिया है? ऑप्शंस हैं बारह, नौ, पंद्रह, बीस। सही उत्तर है बी, नौ सिम। दूरसंचार विभाग ने हाल ही में सभी मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनियों से एक व्यक्ति को अधिकतम नौ सिम से अधिक जारी न करने का आदेश दिया है। जम्मू कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के लिए ये संख्या छः ही है। टेलीकॉम डिपार्टमेंट ने टेलीकॉम कंपनियों को उन सभी मोबाइल नंबर को डेटाबेस से हटाने के लिए कहा है जो नियम के अनुसार इस्तेमाल में नहीं है। दूसरा प्रश्न है, भारत की झीली डाला बेहरा ने हाल ही में राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप के महिलाओं के उनचास किलोग्राम वर्ग में कौन सा पदक जीता है? ऑप्शंस हैं स्वर्ण, कांस्य, रजत, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है सी, रजत पदक। भारत की झीली डाला बेहरा ने हाल ही में राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप के महिलाओं के उनचास किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता। वे ओलंपिक रजत पदक विजेता मीराबाई चानू के वजन वर्ग में हिस्सा ले रही थी। चानू ने राष्ट्रमंडल चैंपियनशिप और विश्व चैंपियनशिप दोनों से हटने का फैसला किया था। राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 राष्ट्रमंडल खेलों के क्वालिफाइंग प्रतियोगिता भी है, जिसके स्वर्ण पदक विजेता सीधे क्वालिफाई कर लेंगे और बाकी का चयन राष्ट्रमंडल रैंकिंग से किया जाएगा। तीसरा प्रश्न है, आय के वितरण के मामले में दुनिया में सबसे असमान राष्ट्रों में भारत शामिल है। भारत की शीर्ष एक प्रतिशत आबादी के पास है राष्ट्र राष्ट्रीय आय का कितना हिस्सा है? ऑप्शंस हैं zero point two two, zero point three two, zero point two four, zero point three four. सही उत्तर है ज़ीरो पॉइंट टू टू। आय वितरण के मामले में पूरी दुनिया में भारत एक गरीब और बहुत ही असमान देश के रूप में खड़ा है, जिसकी शीर्ष एक प्रतिशत आबादी के पास वर्ष 2021 में कुल राष्ट्रीय आय का पांचवा हिस्सा है और नीचे का आधा हिस्सा सिर्फ तेरह प्रतिशत है। विश्व असमानता रिपोर्ट 2022 शीर्षक वाली यह रिपोर्ट विश्व असमानता लैब के सह निदेशक लुकास चांसल द्वारा लिखी गई है।
और फ्रांसीसी अर्थशास्त्री थॉमस पिकेटी सहित कई विशेषज्ञों ने इस रिपोर्ट को तैयार करने में अपना बहुमूल्य सहयोग दिया है। भारत के शीर्ष 10 प्रतिशत और उस पर भी शीर्ष एक प्रतिशत कुल राष्ट्रीय आय का क्रमशः संतावन प्रतिशत और 22 प्रतिशत है। नीचे का 50 प्रतिशत हिस्सा घटकर 13 प्रतिशत आय तक सीमित हो गया है। इस तरह कह सकते हैं कि भारत एक समृद्ध अभिजात वर्ग के साथ एक गरीब और बहुत असमान देश के रूप में खड़ा है। चौथा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस किस दिन मनाया जाता है? 12 मार्च, 10 जनवरी, 9 दिसंबर, 15 अगस्त। सही उत्तर है सी, 9 दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस 9 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य भ्रष्टाचार के खिलाफ लोगों में जागरूकता फैलाना है। इस अवसर पर सभी सरकारी, प्राइवेट, गैर सरकारी संस्थाएँ एवं नागरिक संगठन भ्रष्टाचार के खिलाफ एकजुटता से लड़ाई लड़ने का संकल्प लेते हैं। इस अंतर्राष्ट्रीय संधि का मुख्य उद्देश्य भ्रष्टाचार को कम करने के लिए सदस्य राष्ट्रों में कानून व्यवस्था को लागू करना था। पांचवा प्रश्न है हमारा कि अमेरिका के बाद निम्न में से किस देश ने चीन के बीजिंग में आयोजित होने वाले शीतकालीन ओलंपिक का राजनयिक बहिष्कार करने की घोषणा की है? ऑप्शन है नेपाल एवं पाकिस्तान, बांग्लादेश एवं भूटान, रूस और जापान, ऑस्ट्रेलिया एवं कनाडा। सही उत्तर है डी, ऑस्ट्रेलिया एवं कनाडा। ऑस्ट्रेलिया एवं कनाडा ने चीन के बीजिंग में होने वाले 2022 के शीतकालीन ओलंपिक का राजनयिक बहिष्कार करने की घोषणा की है। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के बाद अब कनाडा ने भी इसका बहिष्कार करने की घोषणा कर दी है। 8 दिसंबर को कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से इसकी जानकारी दी। छठा प्रश्न है, बीसीसीआई ने विराट कोहली की जगह निम्न में से किसे वनडे टीम का नया कप्तान बनाया है? ऑप्शन है रोहित शर्मा, अजिंक्य रहाणे, ऋषभ पंत, केदार जाधव। सही उत्तर है ए, रोहित शर्मा। रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी में कप्तानी के बाद बीसीसीआई ने वनडे टीम का कप्तान भी नियुक्त कर दिया है। रोहित शर्मा के साथ ही टेस्ट टीम का इन उप कप्तान भी नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि लंबे समय से लिमिटेड ओवर की कप्तानी को लेकर चल रही बहस का अब अंत हो गया है। रोहित शर्मा अब तक 10 वनडे मुकाबलों में भारतीय टीम की कमान संभाल चुके हैं। इन्होंने 8 मुकाबलों में जीत हासिल की और 2 में हार का सामना करना पड़ा। सातवां प्रश्न देखते हैं, केंद्र सरकार ने उत्तराखंड और किस राज्य में परियोजनाओं के लिए एशियाई विकास बैंक के साथ दो हज़ार चौहत्तर करोड़ रुपए के दो ऋण समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन हैं तमिलनाडु, असम, बिहार, झारखंड। सही उत्तर है ए, तमिलनाडु। सरकार ने तमिलनाडु में एक किफ़ायती आवास परियोजना और उत्तराखंड में जल स्वच्छता कार्यक्रम के लिए एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी के साथ दो हज़ार चौहत्तर करोड़ रुपए के दो ऋण करार किए हैं। तमिलनाडु में शहरी गरीबी, गरीबों की समावेशी और टिकाऊ आवासों तक पहुँच सुनिश्चित करने के लिए सरकार और एडीबी ने 15 करोड़ डॉलर, लगभग 1132 करोड़ रुपए के ऋण समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। आठवां प्रश्न है, भारत के रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने किस तारीख को vertical launch short range surface to air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? ऑप्शन है 6 दिसंबर 2021, 5 दिसंबर 2021, 7 दिसंबर 2021, 8 दिसंबर 2021। सही उत्तर है 7 दिसंबर 2021। भारत के रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने 7 दिसंबर 2021 को vertical launch short range surface to air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। V L S R S A M सतह से हवा में मार करने वाली एक त्वरित प्रतिक्रिया मिसाइल है, जिसे डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है। इसमें फाइबर ऑप्टिक गायरोस्कोप के माध्यम से मध्य पथ जड़त्वीय मार्गदर्शन के साथ साथ टर्मिनल चरण के दौरान सक्रिय रडार होमिंग जैसी विशेषताएँ भी शामिल हैं। इस मिसाइल में लॉन्च से पहले लॉक और लॉन्च के बाद लॉक की क्षमता है। नौवां प्रश्न है, बाईसवां मिसाइल पोत स्क्वाड्रन औपचारिक रूप से कहाँ स्थापित किया गया था? ऑप्शन है मुंबई, विशाखापट्टनम, गोवा, कोचीन। सही उत्तर है ए, मुंबई। बाईसवीं मिसाइल पोत स्क्वाड्रन को औपचारिक रूप से अक्टूबर में मुंबई में स्थापित किया गया था। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने बाईसवें मिसाइल पोत स्क्वाड्रन को राष्ट्रपति मानक प्रदान किया, जिसे किलर स्क्वाड्रन भी कहा जाता है। राष्ट्रपति का मानक राष्ट्रपति के रंग पुरस्कार के समान है। एक छोटी सैन्य इकाई को ये दिया गया। किस राज्य ने आत्मनिर्भर कृषक एकीकृत विकास योजना को लागू करने की मंजूरी दी है? ऑप्शन है गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र।
सही उत्तर है बी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने आत्मनिर्भर कृषक एकीकृत विकास योजना को लागू करने की मंजूरी दी है। उत्तर प्रदेश सरकार ने 2021-22 से आत्मनिर्भर कृषक एकीकृत विकास योजना को लागू करने की मंजूरी दे दी है। योजना के तहत अगले तीन वर्षों में राज्य के प्रत्येक प्रखंड में 1475 किसान उत्पादक संगठन बनाए जाएँगे। यह कृषि अवसंरचना कोष के तहत केंद्र द्वारा आवंटित 1000 करोड़ के बजट का उपयोग करने के लक्ष्य को प्राप्त करने में भी मदद करेगा। ग्यारहवां प्रश्न है, कोन्याक, जो कि हाल ही में खबरों में थे, भारत के किस राज्य की सबसे बड़ी जनजाति है? ऑप्शन है असम, हिमाचल प्रदेश, नागालैंड, मध्य प्रदेश। सही उत्तर है सी, नागालैंड। भारतीय सशस्त्र बल की गोलीबारी में नागालैंड के ओटिंग गाँव में चौदह नागरिक मारे गए, जिनमें राज्य की सबसे बड़ी जनजाति कोन्याक शामिल थे। वे नागालैंड में सबसे उग्र योद्धा जनजातियों में से एक के रूप में जाने जाते हैं। 1980 से तक वे सिर शिकार की प्रथा को छोड़ने वाले अंतिम थे। प्रतिद्वंदी जनजातियों पर हमला करने के बाद ये दुश्मनों को उनके सिर को अलग करने की प्रथा थी, जिसे सिर शिकार की प्रथा कहते थे। लगभग तीन लाख की आबादी के साथ कोन्याक अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के कुछ हिस्सों में भी रहते थे। बारहवां प्रश्न है, संध्याक क्या है जिसे हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा लॉन्च किया गया? ऑप्शन है सर्वेक्षण पोत, मिसाइल प्रक्षेपण वाहन, उभयचर युद्धपोत, विमान वाहक। सही उत्तर है ए, सर्वेक्षण पोत। भारतीय नौसेना ने कोलकाता में चार बड़े सर्वेक्षण जहाजों में से पहला संध्याक लॉन्च किया। इन सर्वेक्षण जहाजों की प्राथमिक भूमिका बंदरगाहों और बंदरगाहों का पूर्ण पैमाने पर तटीय और गहरे पानी में हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण करना होगा। जहाजों को समुद्र विज्ञान और भूभौतिकीय डेटा एकत्रित करने, साथ ही साथ नौवहन मार्गों के निर्धारण के लिए तैनात किया जाएगा। 2018 में रक्षा मंत्रालय और Garden Reach Ship Builders and Engineering के बीच चार सर्वेक्षण जहाजों के निर्माण के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए थे। तेरहवां प्रश्न है, कभी-कभी खबरों में रहने वाले मिन्स्क समझौते किस देश से जुड़े हैं? ऑप्शन हैं इजराइल, ईरान, यूक्रेन, अफगानिस्तान। सही उत्तर है सी, यूक्रेन। संयुक्त राज्य अमेरिका ने हाल ही में रूस को यूक्रेन पर आक्रमण नहीं करने की चेतावनी दी है और दोनों देशों से पूर्वी यूक्रेन में रूसी वक्ताओं द्वारा अलगाववादी युद्ध को समाप्त करने के लिए तैयार किए गए समझौतों पर लौटने का आग्रह किया है। 2014 में यूक्रेन और रूसी समर्थित अलगाववादियों ने बेलारूस मिन्स्क की राजधानी में 12 सूत्रीय युद्ध विराम समझौते पर सहमति व्यक्त की।
रूस, यूक्रेन, ओ एस सी ई के प्रतिनिधियों और दो रूसी समर्थक अलगाववादी क्षेत्रों के नेताओं ने 2015 में मिन्स्क के तेरह सूत्रीय समझौते पर हस्ताक्षर किए। इन्हें मिन्स्क समझौते के नाम से जाना जाता है। इसके साथ ही हमारे आज के प्रश्न समाप्त होते हैं। चलिए एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं इनका। दूरसंचार विभाग ने हाल ही में सभी मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनियों से एक व्यक्ति को अधिकतम कितने सिम से अधिक जारी न करने का आदेश दिया है? सही उत्तर है बी नौ सिम। भारत की झिली डाला बेहड़ा ने हाल ही में राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप में महिलाओं के उनचास किलोग्राम वर्ग में कौन सा पदक जीता? सही उत्तर है सी रजत पदक। भारत के शीर्ष एक प्रतिशत आबादी के पास राष्ट्रीय आय का कितना हिस्सा है? क्योंकि आय के वितरण मामले में दुनिया के सबसे असमान राष्ट्रों में भारत शामिल है। ऑप्शन सही है ए ज़ीरो दशमलव दो दो। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर है सी नौ दिसंबर। अमेरिका के बाद किस देश ने चीन के बीजिंग में आयोजित होने वाले शीतकालीन ओलंपिक का राजनयिक बहिष्कार करने की घोषणा की है? आंसर है डी ऑस्ट्रेलिया एवं कनाडा। बीसीसीआई ने विराट कोहली की जगह निम्न में से किसे वनडे टीम का नया कप्तान नियुक्त किया है? सही आंसर है ए रोहित शर्मा। केंद्र सरकार ने उत्तराखंड और किस राज्य में परियोजनाओं के लिए एशियाई विकास बैंक के साथ दो हज़ार चौहत्तर करोड़ रुपए के दो ऋण समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? सही उत्तर है ए तमिलनाडु। भारत के रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने किस तारीख को vertical launch short range surface to air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? आंसर है 8 दिसंबर 2021। सॉरी 8 दिसंबर नहीं, 7 दिसंबर 2021। बाईसवां मिसाइल पोत स्क्वाड्रन औपचारिक रूप से कहाँ स्थापित किया गया था? आंसर है ए मुंबई। किस राज्य ने आत्मनिर्भर कृषक एकीकृत विकास योजना को लागू करने की मंजूरी दी है? आंसर है बी उत्तर प्रदेश। कोन्याक जो हाल ही में खबरों में थे, भारत के किस राज्य की सबसे बड़ी जनजाति है? सही आंसर है सी नागालैंड। संध्याक क्या है जिसे हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा लॉन्च किया गया? सही आंसर है ए सर्वेक्षण पोत। कभी कभी खबरों में रहने वाले मिन्स्क समझौते किस देश से जुड़े हैं? इसका उत्तर है सी यूक्रेन। इसके साथ ही हमारे आज के ये प्रश्न समाप्त होते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें अपना बहुत सारा प्यार दें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।